गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with ravi thakur पर। चलिए आज की the Hindu editorial vocabulary की शुरुआत करते हैं। वोकैबुलरी के नोट्स के लिए आप मुझसे टेलीग्राम ग्रुप पे जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर मेरे टेलीग्राम ग्रुप के लिंक को एक्सेस कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की the Hindu editorial vocabulary. आज की वोकैबुलरी का पहला वर्ड है वर्डिक्ट। वर्डिक्ट यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है बहुत सोच विचार करने के बाद कोई लिया गया डिसीजन, या हम बोल सकते हैं न्यायालय में, कोर्ट में जो जजों की ज्यूरी होती है उनके द्वारा कोई लिया गया जो डिसीजन होता है उसको बोला जाएगा verdict. In a court of law that verdict is decision that is given by the jury और जज at the end of a trial, that is called verdict. Next word है एस्टाउंडिंग। एस्टाउंडिंग यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है ऐसी कोई बात या ऐसी कोई स्थिति जो हमें एकदम बिल्कुल से चौंका दे, शॉक कर दे, हमें आश्चर्यचकित कर दे, उसको बोला जाता है astounding. If something is is astounding, you are shocked or amazed that it could exist or happened. That is called astounding. Next word है रीक, आर डबल ई के, रीक। इसका मतलब ये शब्द यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है बदबू आना या किसी चीज से बहुत बुरी दुर्गंध आना, उसको बोला जाता है वीक, रीक। एडिटोरियल में जो इसका यूज हुआ है वो हुआ है बहुत बुरे आइडियाज के लिए, फीलिंग्स के लिए, अनप्लेजेंट जो आइडियाज फीलिंग्स होते हैं उस तरह से इसका यूज हुआ है एडिटोरियल में। If you say that something reeks of unpleasant ideas, feelings or practices, you disapprove of it because it gives a strong impression that it involves those ideas, feelings or practices. That is called reek. Next word है vicious. Vicious यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है बहुत ज़्यादा निर्मम होना, क्रूर होना, या हम बोल सकते हैं दुष्ट या अनैतिक विचार होना, उसको बोला जाता है vicious. A vicious remark is cruel and intended to upset someone. That is called vicious. Next word है पैट्रियार्की। पैट्रियार्की यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है ऐसा समाज जहाँ पे पुरुषों की प्रधानता हो, पुरुष प्रधान सामाजिक व्यवस्था होना, उसको बोला जाता है patriarchy. A social system that gives power and control to men rather than women, that is called patriarchy. Next word है प्रोफाउंड। प्रोपाउंड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी विचार अथवा सिद्धांत को डिस्कशन के लिए प्रस्तुत करना और उसका प्रतिपादन करना, उसको कंसीडर कर लेना, उसको बोला जाता है propound. If someone propounds an idea और point of view they have, they suggest it for people to consider, that is called propound. Next word है डिटेस्टेबल। डिटेस्टेबल यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है ऐसी कोई बात जो बेहद बेहद बहुत ज़्यादा घृणा से भरी हो, घृणास्पद हो या फिर बहुत ज़्यादा निंदनीय हो, उसको बोला जाता है डिटेस्टेबल।
If you say that someone or something is detestable, you mean you dislike them very much. That is called detestable. Next word है blatant. Blatant यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है साफ तौर पे, खुले तौर पे या बिल्कुल एकदम स्पष्ट होना, उसको बोला जाता है ब्लेटेंट। पर इसका जो मतलब है वो नेगेटिव वे में लिया जाता है, आलोचनात्मक या निंदात्मक अर्थ में इसका प्रयोग होता है ब्लेटेंट का। You use blatant to describe something bad that is done in an open or very obvious way. That is called blatant. Next word है स्लर। स्लर यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है कलंक लगाना किसी के ऊपर, लांछन लगाना किसी तरह का, या फिर किसी की बदनामी करना, उसको बोला जाता है slur. A slur is an insulting remark which could damage someone's reputation. That is called slur. Next word है फ्राउन अपॉन। फ्राउन अपॉन यहाँ पे फ्रेजल वर्ब की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी के प्रति असहमति प्रकट करना, किसी बात के प्रति अपनी, उसको बोला जाता है frown upon. If something is frowned upon or is frowned on, people disapprove of it. That is called frown upon. Next word है स्टॉकर। स्टॉकर यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है विशेषकर लड़कियों का पीछा करना बहुत देर तक, जो EDITORIAL में इसका यूज हुआ है, या हम बोल सकते हैं शिकारी जो दबे पांव शिकार करता हो, उसको बोला जाएगा stalker. A person who follows or watches someone for a long period of time, often in a frightening, threatening or annoying way, that is called stalker. Next word है डेरोगेट। डेरोगेट यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी की बेकदरी करना, अवज्ञा करना उसकी, या फिर उसका कहना ना मानना, अनादर करना, उसको बोला जाएगा डेरोगेट। अगला शब्द है रूस। रूस यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी तरह का किसी के साथ धोखा करना, चाल चलना या फिर तिकड़म चलना, छल करना किसी के साथ, उसको बोला जाएगा इंग्लिश में ruse. A ruse is an action or plan which is intended to deceive someone, that is called ruse. Next word है इमोटिव। इमोटिव यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है लोगों की भावनाओं से जुड़े होना, भावनात्मक या फिर भावनापूर्ण होना कोई चीज, उसको बोला जाएगा emotive. An emotive situation or issue is likely to make people feel strong emotions. That is called emotive. Next word है somersault. Somersault यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है रंग बदलना, अपना एटीट्यूड बदलना, रवैया बदलना किसी के प्रति, जो EDITORIAL में इसका यूज हुआ है, रंग बदलने या रवैया बदलने की सेंस में समरसॉल्ट का, या हम बोल सकते हैं कलाबाजी दिखाना किसी तरह की। तो मैंने जो लिख दिया है यहाँ पे वो कलाबाजी की सेंस में लिखा है इंग्लिश में, कलाबाजी दिखाने की सेंस में, पर जो EDITORIAL में इसका यूज हुआ है वो हुआ है रंग बदलने और रवैया बदलने की सेंस में।
समरसॉल्ट का। A movement in which you roll right over with your feet going over your head, that is called somersault. और आज की vocabulary का अंतिम शब्द है फोमेंट। फोमेंट यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी को उकसाना, उत्तेजित करना या उसको भड़काना, उसको बोला जाएगा foment. If someone or something foments trouble or violent opposition, they cause it to develop, that is called foment. तो ये फोमेंट जो वर्ड है आज के vocabulary का अंतिम शब्द था। यदि आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आज की vocabulary में इतना ही। Thank you, thanks for watching.